भिंडी को इंग्लिश में ladyfinger बोला जाता है और कहीं कहीं इसको Okra भी बोला जाता है। भिंडी की बहुत सारी तरीके से रेसिपी बनाई जाती हैं। करारी भिंडी, फ्राई भिंडी और भिंडी का सालन भी बनाया जाता है, भरमा भिंडी। तो भिंडी खाना सबको बेहद पसंद होता है। तो जो भिंडी होती है खनिज तत्वों से और न्यूट्रिशन से भरी हुई होती है। आज हम बात करेंगे 100 ग्राम भिंडी की। तो जो kidney रोगी है वो 100 ग्राम भिंडी का अगर खाता है तो उसको उससे क्या-क्या न्यूट्रिशन मिलता है। 100 ग्राम भिंडी से 33 ग्राम कैलोरी मिलती है। और अगर आप, अगर कोई kidney पेशेंट 100 ग्राम भिंडी का सालन बना के खाता है तो उसको 100 ग्राम भिंडी से 1.9 ग्राम protein मिलता है। भिंडी में सोडियम की मात्रा भी प्रचुर पाई जाती है। अगर 100 ग्राम भिंडी आप खाते हैं तो आपको 100 ग्राम भिंडी से 7 मिलीग्राम सोडियम मिलता है। भिंडी में पोटेशियम की मात्रा भी होती है। अगर 100 ग्राम भिंडी आप खाते हैं तो उससे आपको 299 मिलीग्राम पोटेशियम मिलता है। भिंडी में विटामिन सी की भी अच्छी खासी मात्रा होती है। अगर आप 100 ग्राम भिंडी खाते हैं तो आपको 23 मिलीग्राम विटामिन सी मिलता है भिंडी से। और भिंडी में विटामिन बी सिक्स की मात्रा भी अच्छी खासी पाई जाती है। अब बात कर लेते हैं कि आप भिंडी में जो पोटेशियम होता है उसको कैसे कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जब आप रो भिंडी खाएंगे तब आपको पूरा 299 मिलीग्राम पोटेशियम मिलेगा 100 ग्राम भिंडी खाने से। लेकिन जब आप भिंडी को पकाते हैं तो जो पोटेशियम का लेवल होता है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो ऐसे में आपको पोटेशियम से कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाली और आप भिंडी खा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन सी भिंडी खानी चाहिए। एक kidney रोगियों को कौन सी भिंडी खानी चाहिए। kidney रोगी को पकी हुई भिंडी बिल्कुल नहीं खाना है। जिस भी भिंडी में मोटे-मोटे बीज होते हैं वो भिंडी बिल्कुल नहीं खानी है, वो भिंडी बिल्कुल अवॉइड करनी है। आपको बिल्कुल छोटी-छोटी भिंडी जो बिल्कुल कच्ची होती है, चट करके टूटती है और उसमें बिल्कुल बीज नहीं होते, तो आप ऐसी भिंडी ही खाएं। ऐसी भिंडी आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगी। अब बात कर लेते हैं कि आप भिंडी का कौन-कौन सा सालन बना सकते हैं। तो आप भिंडी की भाजी बना सकते हैं, भिंडी की सब्जी बना सकते हैं। जैसे कि आप भिंडी बनाइए, उसमें हल्का सा तेल डालिए, लहसुन प्याज डाल के, थोड़ी सी हरी मिर्च डाल के उसको आप सालन बना के चपाती के साथ खा सकते हैं। या आप भिंडी को चीर करके उसमें हल्की सी हल्दी, हल्का सा नमक लगा कर, थोड़ा सा मसाला लगा करके उसको हल्के से तेल में तवे पे शैलो फ्राई करके भी खा सकते हैं। जब आप भिंडी पकाते हैं तो उसमें पोटेशियम लेवल अपने आप कम हो जाता है। अगर कुछ बच गया हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आपका कोई डाउट हो भिंडी से तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, या आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मुझसे लाइव चैट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।